आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दुनिया के यंगेस्ट आइंस्टिंग के नाम से जाने जाने वाले सबसे कम उम्र के प्रोफेशर के बारे में जिन्होंने मात्र छे मात की उम्र से बोलना सुरू कर दिया था और दो साल की उम्र होते होते ही यह मैथ, फेजिक् हल कर लेते थे तो दोस्तो इस प्रोफेशर का नाम है सोबर्नो आईजेक बारी जिनकी वर्तमान आई यू नो वर्स की है तो आईए वीडियो में जानते हैं इनके जीवन के बारे में विस्तार से लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले हमारी आपसे रिक्वेस्ट है यदि करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा क्योंकि मैं सित्रे की वीडियो अपने इस चैनल पर लाता रहता हूं तो सोबर्नो आईजेक बारी का जन्म आठ अपरेल 2012 को नियू यू यू यूसे में हुआ था सोबर्नो आईजेक बारी बंगला देश के हैं लेकिन इनकी फैमली नियू यूर्क में रती है और इन्हें अमेरिका में नागरिक्ता प्राप्त है पहले इनका नाम सोबर्नो बारी था लेकिन बाद में इन्हें बेग्यानिक सर आईजेक न्यूटन की आईजेक के उपादी मिली और इनका नाम सोबर्नो आईजेक बारी हो गया सोबर्नो की फैमिली में इनके माता पिता और इनका एक बड़ा भाई है जिसमें पिता का नाम रसी दूल बरी है जो एक मैट के टीचर है और माता का नाम साहेदा बरी है जो एक हाउस वाइफ है इनके बड़े भाई का ना सोबोर्णो आईजेक बरी साल 2020 में भारत भी आ चुके हैं और यहां के मुंबई और पूने उनिवर्शिटी में लेक्चर भी दिये हैं आपको बता दे कि यह साइंटिस्ट और प्रोफेसर के साथ साथ राइटर भी हैं जो बुक लिखा करते हैं इन्होंने एक बुक दल्लव लिखा है जिसका उद्दिस लोगों में खुसी और सांती देना है सोबोनो आईजेक बरी ग्लोबल लेबल के एवार्ड ग्लोबल चाइड पेडरालजी 2020 भी जीच चुके हैं इस एवार्ड को इन्हें भारतिय नुबल विजेता कैलाज विद्दियर्थी द्वरा दिया गया था यह एवार्ड अंतराष्टी अस्तर पर बेश्ट प्रतिभा वाले लोगों को दिया जाता है यह अवर्ड काई छेत्रों में दिया जाता है जैसे संगीद, समाजी कारिकरता, लेकन और पेंटिंग इत्यादी इसके बाद इन्हें होगर्ड इम्निवर्शिटी द्वारा भी इनकी योगिता को देखते हुए समानित दिया गया था नियू यॉर्क सिटी के ही एक अध्यक्स नहीं हमारे समय का आइंस्टिंग घोशित किया था सोबोर्नो अमेरिका के सबसे बड़े रियाल्टी सो वाइस ओफ अमेरिका में इंटर्विवी दे चुके हैं तो दोस्तो ये रही दुनिया के सबसे कम उमर के प्रोफेसर सोबोर्नो आईजेक बरी की बायोग्राफी यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सबस्टाइब कर लीजिएगा क्योंकि मैं सित्रे की ब्यूडियो अपने इस चैनल पर लाता रहता हूँ